गुरु चेले की जोड़ी आईपीएल 2025 में काटेगी बवाल, युवराज सिंह हेड कोच के रूप में मचाएँगे धमाल। तय हो चुकी है फ्रेंचाइज सामने आ गया है नाम, छह साल बाद अडानी के साथ सिक्सर किंग को फिर मिलेगा सम्मान। नए रंग में दिखेगी ज़्यादातर फ्रेंचाइज प्लेयर ही नहीं, कप्तान और कोचिंग स्टाफ में भी दिखेगा कई बड़ा बदलाव। युवराज सिंह वर्ल्ड क्रिकेट का बड़ा नाम है। टीम इंडिया के लिए उनका योगदान बहुत बड़ा है, लेकिन जिस तरह का सम्मान युवराज को मिलना चाहिए था, वैसे उनके रिटायरमेंट के बाद बीसीसीआई और इंडियन क्रिकेट उनको नहीं दे सका। कैंसर को हराने के बाद वो टीम इंडिया में वापस ज़रूर हुए, लेकिन वो युवराज सिंह जो छह गेंदों पर छह छक्के मार देता था, वैसा आक्रामक रूप इस प्लेयर को दोबारा नहीं मिला। टीम और बीसीसीआई ने दिग्गज को सपोर्ट करने के बजाय एक झटके में टीम से बाहर कर दिया। कुछ साल तक युवराज टीम में वापसी का इंतज़ार करते रहे, लेकिन बाद में थक हार कर उन्होंने अपने संन्यास का ऐलान किया। संन्यास के बाद भी बीसीसीआई और आईपीएल उनको वो सम्मान नहीं दे सका, जिसके वो हकदार थे। कई बार तो खुद युवराज सिंह ने अपना दर्द मीडिया के सामने बयां किया, लेकिन इसके बाद भी आईपीएल के किसी भी फ्रेंचाइज ने उनकी तरफ़ ध्यान नहीं दिया, जबकि हर कोई बस इस बात को जानता है कि साल 2007 का टी वर्ल्ड कप हो या फिर साल 2011 का वनडे वर्ल्ड कप, दोनों जिताने में युवराज की सबसे अहम भूमिका थी। अब युवराज के संन्यास के छह साल बाद धाकड़ ऑलराउंडर की आईपीएल में वापसी होने जा रही है। एक फ्रेंचाइज ने युवराज सिंह के हेड कोच बनने पर मुहर लगा दी। अब माना जा रहा है कि आईपीएल 2025 में गुरु चेले की शानदार जोड़ी मैदान पर होगी। कौन सी फ्रेंचाइज आईपीएल में युवराज सिंह की वापसी कराएगी, हम आपको इस रिपोर्ट में बताने वाले हैं। आईपीएल 2025 में मेगा ऑक्शन होना है। माना जा रहा है कि बीसीसीआई सिर्फ़ चार प्लेयर को रिटेन करने का मौका देगी, लेकिन फ्रेंचाइज की मांग छह से आठ की है। फ्रेंचाइज की मांग इस वजह से भी संभव नहीं दिखती क्योंकि अगर छह या आठ प्लेयर को रिटेन होना होता तो मेगा ऑक्शन का कुछ खास मतलब नहीं रह जाएगा। ऐसे में ज़्यादा उम्मीद यही है कि मेगा ऑक्शन में चार ही प्लेयर रिटेन किए जाएँगे। ऐसे में हर फ्रेंचाइज के ज़्यादातर प्लेयर इधर से उधर होंगे। अब तक जो खबरें सामने आई उसमें चार फ्रेंचाइज के कप्तान को बदला जाना तय बताया जा रहा है। इसमें Lucknow Super Giants, Punjab Kings, Delhi Capitals और रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु का नाम सामने आ रहा है। साथ ही हर टीम के चार प्लेयर को छोड़कर ज़्यादातर प्लेयर के बदलने की संभावना है। कप्तान और प्लेयर के बाद अगर कोचिंग स्टाफ की बात की जाए तो इसमें भी बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। कोचिंग स्टाफ बदलने की सबसे ज़्यादा चर्चा इस बार गुजरात टाइटंस की हो रही है। गुजरात टाइटंस के कोच आशीष नेहरा अपने कोचिंग स्टाफ के साथ नई फ्रेंचाइज में जा सकते हैं। आईपीएल 2025 के मेगा ऑक्शन से पूर्व गुजरात टाइटंस के हेड कोच आशीष नेहरा और director of cricket Vikram Solanki इस फ्रेंचाइज का साथ छोड़ सकते हैं। अब एक मीडिया रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि हेड कोच पद के लिए युवराज सिंह को विकल्प के तौर पर देखा जा रहा। हालाँकि अभी तक कोई पुष्टि नहीं हुई, लेकिन जीटी के अंदर बदलाव का दौर तब से शुरू हुआ जब से टीम के मेंटोर गैरी कर्स्टन ने अपना पद छोड़ा था। स्पोर्ट्स 18 के अनुसार गुजरात टाइटंस के अंदर बहुत सारे बदलाव संभव हैं। आशीष नेहरा और विक्रम सोलंकी शायद टीम का साथ छोड़ने वाले हैं और हेड कोच पद के लिए युवराज सिंह के नाम पर बात शुरू हो गई है। हालाँकि कोई पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन गुजरात टाइटंस के कोचिंग स्टाफ में बहुत बड़े बदलाव की संभावना है। मौजूदा कोचिंग स्टाफ में आशीष कपूर, नईम अमीन, नरेंद्र नेगी और मिथुन मनहास भी शामिल हैं, लेकिन रिपोर्ट के अनुसार इन सभी लोगों ने नए अवसर तलाशना शुरू कर दिए। इसके अलावा अटकलें हैं कि आईपीएल 2025 शुरू होने से पहले अडानी ग्रुप गुजरात टाइटंस में हिस्सेदारी खरीद सकता है। शायद यही गुजरात टीम के भीतर कई बड़े बदलावों का कारण है। चूंकि आईपीएल से रिटायर होने के बाद युवराज सिंह किसी टीम से नहीं जुड़े थे, इसलिए उन्हें गुजरात टाइटंस का हेड कोच बनाया जाना काफी चौंकाने वाला फैसला हो सकता है। युवराज आखिरी बार 2019 में आईपीएल में एक प्लेयर के तौर पर नजर आए थे। यह भी गौर करने वाली बात है कि जीटी के कप्तान शुभमन गिल हैं, जो युवराज की तरह पंजाब से आते हैं। शुभमन गिल के खेल को सुधारने में युवराज सिंह का अहम योगदान है। बता दें कि गुजरात टाइटंस फ्रेंचाइज की साल 2022 में आईपीएल में एंट्री हुई थी। पहले सीजन से ही आशीष नेहरा जीटी के हेड कोच बने रहे और उन्होंने 2022 में गुजरात को आईपीएल चैंपियन बनाने में अहम योगदान भी दिया। 2023 में यह टीम उपविजेता रही, लेकिन आईपीएल 2024 में जीटी का प्रदर्शन काफी बेकार रहा, क्योंकि पॉइंट टेबल में टीम आठवें स्थान पर रही।